हाय गाइस, सो गाइस आज का जो वीडियो है वो शायद मेरे चैनल का मोस्ट डिमांडिंग वीडियो है, जिस पर सबसे ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे। मेरे हर वीडियो में कोई ना कोई कमेंट ज़रूर दिखता था कि यार Roux Method पे tutorial बनाओ। सो फाइनली आ चुका है आज हमारा वीडियो, और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे एक three by three Rubik's cube को Roux Method से सॉल्व किया जाता है। सो, uh, सबसे पहले मैं ये भी बताऊंगा आपको कि Roux Method क्या है एंड बाकी ऑल्टरनेटिव मेथड्स भी इस क्यूब को सॉल्व करने के होते हैं, जो कि आपको पता होंगे अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। सो वीडियो बहुत ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो होने वाला है और शायद इसके बाद आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी Roux Method पर एटलीस्ट, ठीक है। सो वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, तो यार एक लाइक एम रख देता हूँ फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड लाइक्स का, डेफिनेटली आप लोग पूरा कर देंगे। एंड रिक्वेस्ट मैं ये करना चाहूँगा कि प्लीज़ यार इस वीडियो के एंड तक देखना, ताकि जिन लोगों को या फिर जो Roux Method को सीखना चाहते हैं एंड उनको ईजी tutorial नहीं मिल रहा है, ये वीडियो उन तक भी पहुंच जाए। ओके, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो एंड देखते हैं कि कैसे हम क्यूब को Roux Method से सॉल्व करते हैं। सो, सबसे पहले बात हमें ये करनी है कि थ्री बाय थ्री को सॉल्व करने के कितने मेथड्स होते हैं। सो थ्री बाय थ्री को सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड्स होते हैं और उनमें से ही एक Method रो भी है। जैसे थ्री बाय थ्री को हम बिगिनर Method से सॉल्व करते हैं। जब आप three by three Rubik's cube को सीखते हैं तो उस टाइम पर आप जो Method यूज करते हैं वो बिगिनर Method है। देन आप सीफॉप Method सॉल्व कर से सीखते हैं, यानी सीफॉप Method बिगिनर Method से एडवांस Method होता है, जो कि मोस्टली एडवांस क्यूबर सॉल्व करते हैं। तीसरा Method हम जीजी Method बोल सकते हैं, जो कि एक गुड एजेस और बैड एजेस के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होता है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना है। And fourth method Roux method बोल सकते हैं। अब जो दो Method है, एक तो सीफॉप Method और एक Roux Method, ये मोस्टली एडवांस सॉल्वर्स जो होते हैं, जो कि कॉम्पिटिशन्स में सॉल्व करते हैं, क्यूबर्स होते हैं, स्पीड सॉल्वर्स होते हैं, वो इन दोनों मेथड्स में ही से ही कोई एक Method यूज करते हैं अपना क्यूब सॉल्व करने के लिए, क्योंकि ये दोनों ही Method बहुत ही ज़्यादा फास्ट Method है। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा Method यूज करें, आपको कौन सा ज़्यादा से अच्छे आता है और आपकी किस पर ज़्यादा एफिशिएंसी है, ठीक है। सो आज Roux Method को यूज़ करने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ बेसिक्स की Roux Method में हम करते क्या हैं। एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में ये बोल रहा हूँ यार कि आ, अगर आपको सीफॉप Method आता है तो Roux Method आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा, क्योंकि सीफॉप Method की कुछ सिचुएशंस आपको Roux Method में देखने को मिलेंगी, और अगर आपको सीफॉप Method आता है तो आपके लिए Roux Method में कुछ मैक्सिमम एल्गोरिदम्स को याद नहीं करना पड़ेगा। बट अगर आपको सीफॉप Method नहीं आता है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार सीफॉप Method का वीडियो देख के आइए, जो कि आपको ऊपर आई का बटन दिख रहा होगा। बेसिक्स आपको सिर्फ सीख कर आने हैं, या फिर मैं इसमें भी आपको थोड़े बेसिक्स बता दूंगा ताकि जो लोग बिल्कुल नए हैं उनको भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। सो हम बात करते हैं Roux Method की कि Roux Method एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। सो Roux Method में हमें क्या करना होता है, तो Roux Method कुछ स्टेप्स में डिवाइडेड होता है। जैसे सीफॉप Method में हम पहले क्रॉस बनाते हैं, एफ ट्वेल्व बनाते हैं, ओ एल एल करते हैं, पी एल एल करते हैं। इसमें भी हमारे Roux Method में भी कुछ पर्टिकुलर स्टेप्स होते हैं। कैसे स्टेप्स होते हैं ये मैं आपको एक बार बता देता हूं।
सो, सबसे पहला स्टेप ये होता है कि हमें यहाँ पर एक two by two by one block बनाना होता है, जो कि कैसे बना सकते हैं, बहुत सारे इसके तरीके हो सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम व्हाइट को बॉटम में रख के मैं आपको एक बना के दिखा देता हूँ और फिर हम देखते हैं कि कैसे ये काम करता है। सो गाइस, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक ऐसा two by two by one block बनाना होता है जिसमें आपकी जो ये वाली एक एज है वो अपने पीस से मैच है एंड यहाँ पर आपका एक एफ ट्वेल्व पेयर सॉल्व है, यानी एक एज पीस और कॉर्नर पीस सॉल्व है एंड एक एज पीस और कॉर्नर पीस सॉल्व है। सो, ऐसा आपको एक two by two by one block बनाना होता है अपनी लेफ्ट साइड, या आप अपनी राइट साइड भी बना सकते हैं, ठीक है। ये पहला स्टेप होता है। सेकंड स्टेप ये होता है कि आपको यही सेम ब्लॉक आपको इस साइड बनाना होता है। किस साइड? इस साइड। अब इसको करने के भी सेम मैं बताऊंगा कि कैसे करना है, मैं अभी बता रहा हूं आपको कि कैसे हम Roux Method में सॉल्व किया जाता है। सो, यहां पर भी हमें सेम ब्लॉक बनाना होता है, जैसे मैं अभी आपको एक बार बना के दिखा देता हूं। सो गाइस, आप जैसा कि देख सकते हैं यहां पर हमारा एक two by two by one block तैयार हो गया एंड यहां पर एक two by two by one block तैयार हो गया, बिल्कुल इसके जैसा ही एकदम सेम। सो ये होता है हमारा सेकंड स्टेप। अब हमारा थर्ड स्टेप क्या होता है कि आपको, आप देखो थर्ड स्टेप को हम बोलते हैं C M L L। C M L L जो स्टेप होता है वो बिल्कुल ओ एल एल जैसा होता है और उसमें क्या करना होता है, हमें कॉर्नर्स को जो है सबसे पहले क्या करना होता है, ओरिएंट करना होता है, यानी यहाँ पर सिर्फ चार कॉर्नर्स को। ओ एल एल में हम क्या करते थे, पूरे फेस को कंप्लीट करते थे येलो कलर से। इसमें हमें सिर्फ चार कॉर्नर्स में ऊपर येलो कलर लेकर आना है। एंड उसके बाद क्या है, सी एम एल एल का सेकंड पार्ट, जिसमें हमें क्या करना होता है, कॉर्नर्स को परम्यूट करना होता है, यानी सारे कॉर्नर्स को सही पोजीशन पर परम्यूट करना होता है। कैसे करना होता है मैं बताता हूं आपको। जैसे ये है हमारा सी एम एल एल का पहला पार्ट, जिसमें हमें चार कॉर्नर्स को परम्यूट करना है। अब कैसे करेंगे देखो मैं आपको बताता हूं। जैसे ये यहां पर देखिए चारों कॉर्नर्स आपके ऊपर आ गए हैं येलो कलर में, बट अभी हम इनको सही पोजीशन पर नहीं बोल सकते क्योंकि इनमें से हमारे ज्यादातर कॉर्नर्स क्या हैं, सही पोजीशन पे नहीं है, यानी अभी हमने सिर्फ इनको ओरिएंट किया है। परम्यूट करने का क्या मतलब है, सही पोजीशन पर भी लेकर आना है। तो अब मैं परम्यूट करके आपको दिखाता हूं कि कैसे लगेंगे हमारा क्यूब। सो ये देखिए, आपने अब कॉर्नर्स को ओरिएंट भी कर दिया, कॉर्नर्स को आपने परम्यूट भी कर दिया। सो ये हमारा थर्ड और फोर्थ स्टेप होता है जिसको हम सी एम एल एल में ही इंक्लूड करते हैं। सबसे पहले ओरिएंट करना चारों कॉर्नर्स को एंड then उसके बाद हमें क्या करना है, परम्यूट करना, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ स्टेप क्या होता है कि आपको अपनी जितनी भी एजेस हैं, अब फिफ्थ स्टेप को हम एल एस ई बोलते हैं। एल एस ई का मतलब लास्ट सिक्स एजेस। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो इसको मैं एकदम ध्यान से आपको समझाऊंगा और जब हम उस स्टेप पर आएंगे तब आपको समझाऊंगा, क्योंकि वो लास्ट स्टेप है जिसके बाद हमारा क्यूब सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब मैं क्यूब को स्क्रैम्बल करता हूं और एक एक करके आपको सारे स्टेप्स को एकदम डिटेल में बताता हूं कि कैसे हम इनको सॉल्व करते हैं।
सो गाइस, मैंने अपने क्यूब को स्क्रैम्बल कर लिया है एंड अब हम मैं बताता हूं आपको कि कैसे आप इस क्यूब को सॉल्व कर सकते हैं Roux Method से। अब देखो, फर्स्ट स्टेप मैंने क्या बताया था आपको, एक two by two by one block बनाना होता है। अब इसके कई तो सारे मेथड्स होते हैं, आप कैसे भी इसे बना सकते हैं। मुझे जो अपना पर्सनली मोस्ट एफिशिएंट Method लगता है वो ये लगता है कि मैंने क्या करता हूं, मैं सीफॉप Method से ही सॉल्व करता हूं। कैसे? आप देखो, मुझे यहां पर भी एक two by two by one block बनाना है और यहां पर भी एक two by two by one block बनाना है। अब मैं क्या कर सकता हूं, मैं सबसे पहले क्या करूंगा, यहां पर रेड और व्हाइट वाली एज लगा दूंगा। जैसे हम सीफॉप में क्रॉस बनाते हैं, ऐसे मैं क्रॉस बनाने के ट्राई करूंगा, तो रेड एंड व्हाइट वाली एज लगाऊंगा। सो देखो यहां पर, अब देखो इस होल्डिंग पोजीशन आप Roux Method में कैसे भी रख सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। बट अगर आप अभी सीख रहे हैं Roux Method और आपको इसका कुछ भी मतलब बेसिक्स भी नहीं आते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप व्हाइट के सेंटर को नीचे रखें, रेड को इस तरफ एंड ऑरेंज एंड ब्लू को फ्रंट में रखें। बस ये मेरा मानना है, ठीक है। अब देखो, हमें सबसे पहले क्या करना है, रेड वाले सेंटर को लगाना है, एज को लगाना है। सो मैंने देखो यहां पर देख लिया एज, मैं इसको नीचे करूंगा एंड डबल मूव करके क्या करूंगा, रेड वाले एज को सही पोजीशन पर लगा दूंगा। अब मुझे क्या करना है, two by two by one block बनाना है। उससे पहले कभी कभी हम क्या करते हैं कि पहले एक साइड का two by two by one block बनाते हैं, फिर दूसरे साइड का, जो कि थोड़ा सा लेस एफिशिएंट हो जाता है, मुझे पर्सनली ये लगता है। तो मैं क्या करता हूँ, दोनों को एक साथ बनाने की कोशिश करता हूँ, जिससे हमारा टाइम भी बचता है एंड हमारा दोनों स्टेप एक साथ कंप्लीट हो जाते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप भी ऐसे ही करो। अब देखो, ये रेड और व्हाइट वाली एज हमारी सही पोजीशन पर लग गई, क्रॉस के जैसे ही बिल्कुल। अब मैं क्या करूंगा, सेकंड ब्लॉक हमारा यहां पर बनने वाला है, जो कि यहां पर ये वाला एरिया सॉल्व होगा। तो मैं क्या करूंगा, ऑरेंज और व्हाइट के एज को भी अभी लगा लूंगा, सेम क्रॉस की तरह। सो ऑरेंज और व्हाइट की एज मेरी यहां पर है, तो मैं क्या करूंगा, इस वाली एज को नीचे करूंगा एंड इसको यहां पर लगा दूंगा। तो ये दोनों एजेस मेरी लग गई। अब इसमें Roux Method में एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है कि आपको सिर्फ दो ही एजेस को लगाना है, तो आपको ये वाली एज और ये वाली एज में कोई भी देखने की जरूरत नहीं है कि यार मैं कौन सी लगाऊं, आ, बाकी एजेस ना बिगड़ जाएं। तो इसमें दो ही एजेस को लगाना होता है, तो ये थोड़ा सा एक एडवांटेज हो जाता है कि आप Roux Method को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो, अब हमें करना है क्या, इसको यहां पर आपको एक एफ ट्वेल्व का पेयर लगाना है एंड यहां पर एक एफ ट्वेल्व का पेयर लगाना है, यहां पर एक एफ ट्वेल्व का पेयर लगाना है और यहां पर एक एफ ट्वेल्व का पेयर लगाना है। अब आपको जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं, अभी मैं आपको समझा रहा हूं कि कैसे करना है। सो आप कोई भी पहला एफ ट्वेल्व पेयर देखिए, जैसे कि मेरे को यहां पर दिख रहा है, जो कि है रेड और ब्लू वाला। अब देखो, इन दोनों को करने का बहुत ईजी तरीका है, मैंने एडवांस एफ ट्वेल्व में भी बताया, नहीं आती एडवांस एफ ट्वेल्व तो आप बिगिनर तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको एक बिगिनर तरीके से सॉल्व करके दिखाता हूं कि मैं क्या करूंगा, इस वाले एज को बाहर निकालूंगा एंड यहां पर ये वाली बिगिनर एफ ट्वेल्व वाली सिचुएशन आ गई, तो मैं इसको ऐसे करके पेयर करूंगा एंड इस वाले एज को सिंपली लगा दूंगा।
अब इसमें क्या ध्यान रखना है आपको, ये तो आपकी लग गई। अब इसमें एक एडवांटेज ये होता है कि आपकी जो ये वाली लेयर है ये एकदम फ्री मूव करती है। सो अब कभी कभी कैसा होता है, जैसे ये हमारी ऑरेंज और ब्लू वाली एज नीचे है तो आप डर जाते हैं कि मैं इसको बाहर कैसे निकालूं, मेरा बाकी क्यूब तो नहीं बिगड़ जाएगा। नहीं, डरने की बात ही नहीं है। आपको क्या करना है, सिंपली इसे बाहर निकालना है और इस वाले कॉर्नर यानी इस वाले सेंटर को, जो व्हाइट वाला आपको सेंटर है और बाकी जो आपके सेंटर्स हैं उनको देखने का ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Roux Method में हम सेंटर्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं देखते। हम, मैंने बताया आपको होल्डिंग पोजीशन आप रखकर क्यूब को कैसे भी स्टार्ट कर सकते हैं, बट बाद में सेंटर्स की क्या पोजीशन है वो हमें ध्यान देने में ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि लास्ट स्टेप पे सारे सेंटर सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, सो आप देखो इसको फ्रीली मूव कर सकते हैं। अब देखो एक पेयर मेरे को यहाँ पर मिल गया। अब दूसरा पेयर मैं ढूंढने की कोशिश करूं तो यहाँ पर ही मिल रहा है। देखो ये वाला कौन सा पेयर है, ये ऑरेंज और ब्लू वाला यहाँ पर, और ये दोनों पीसेस मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। अब देखो इसमें क्या हम कर सकते हैं, मैंने जैसा बताया अब इसमें एडवांटेज होगा। कैसे, मैं इस वाले पीस को सिंपली ऊपर करूंगा तो देखिए, देखेंगे आप कि ये वाला जो पीस है वो पेयर हो गया। अब मैं इसे साइड करूंगा और अगर आपको क्यूब लग रहा है आपका कि आपका बिगड़ सकता है क्यूब, तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए मैंने पेयर किया। अब ये वाला एफ ट्वेल्व पेयर हमें यहां पर अरेंज करना है इस वाले स्लॉट में, क्योंकि हमें पता है कि ब्लू हमारे फ्रंट में था एंड नीचे हमारे क्या था, व्हाइट था। ठीक है, सो इसे हमें अरेंज करना है। कैसे करेंगे, सिंपली हम क्या करेंगे, इसको अरेंज करेंगे एंड यहाँ पर हमारा एक ब्लॉक का एक एफ ट्वेल्व पेयर बन गया, एक एफ ट्वेल्व पेयर यहाँ पर बन गया। और अगर आपको डिस्कम मतलब कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा है कि यार मेरी कलर स्कीम बिगड़ रही है और मुझे याद नहीं हो रहा है कि ब्लू कलर मुझे बनाना था, तो आप सिंपली जो व्हाइट को ऊपर किया था आप उसे नीचे भी करके अपना कलर स्कीम को प्रॉपरली कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं बताता हूँ थर्ड पेयर मेरा कहाँ पर है। सो थर्ड पेयर है मेरा यहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर। अब देखो इसमें क्यूब रोटेट भी आप कर सकते हो, आप पर डिपेंड करता है कि क्यूब रोटेशन से आप क्यूब को सॉल्व करते हो। मेन मकसद आपका ये है कि आपको अब इन एफ ट्वेल्व पेयर को बनाना है और इस एफ ट्वेल्व पेयर को बनाना है, जो कि आपको मिल सकते हैं कहीं भी। जैसे मैं आपको बताऊं रेड वाला मेरा कहाँ पर मिल रहा है, जैसे ये वाला यहाँ पर मेरा एक रेड वाला कॉर्नर है एंड यहाँ पर इसकी एज है। अब इसमें क्या फायदा होगा, वही फायदा होगा। कैसे फायदा होगा कि जब मैं इसको ऊपर करूंगा तो यहाँ पर वो वाली सिचुएशन आ जाएगी जो एफ ट्वेल्व की सबसे ईजी कंडीशन है, जिसमें हम आर यू आर प्राइम से इसको सिंपली इंसर्ट कर सकते हैं। सो बेनिफिट ये है कि अगर हमारे पास ये वाली लेयर फ्रीली मूव कर रही है तो हम सिंपली इसे पेयर कर सकते हैं। अब इसमें क्या गलती कर सकते हैं हम कि अगर मैंने यहाँ पर कॉर्नर को रखा एंड मैंने इस लेयर को ऊपर किया तो देखेंगे आप पेयर नहीं हो रहा है। तो मैं क्या करूंगा, इस कॉर्नर को इस तरफ ले जाऊंगा एंड इस वाले कॉर्नर को एज वाले को नीचे ऊपर कर दूंगा। एंड अब मैं इसको लगाऊंगा जब, तो ये वाली नॉर्मल सिचुएशन आ गई। अब मैं इसको जब पेयर करके रखूंगा तो आप देखेंगे कि आपका एक ब्लॉक जो राइट साइड वाला है वो कंप्लीट हो जाएगा two by two by one block. अब हमारा लास्ट एज बचा है जो कि कौन सा बचा है, ऑरेंज और कौन सा, ग्रीन वाला। अब देखो आप कंफ्यूज हो सकते हो कि यार व्हाइट वाला कलर आ गया यहाँ पर, तो सिंपली व्हाइट को वापस नीचे करके आप अपनी कलर ओरिएंटेशन को ठीक कर सकते हो। ठीक है, अब लास्ट कौन सा कॉर्नर बचा है, ये वाला, दोनों के दोनों ये वाले हमारे बचे हुए हैं। तो इनको मैं कैसे कर सकता हूँ, सिंपली करना कुछ नहीं है, आप इसे सामने ला सकते हैं, आप इसको ब्रेक कर सकते हैं एंड देन आपको क्या करना है सिंपली, या फिर हम इसको बहुत सारे तरीके होते हैं, आप एक क्यूब रोटेशन करें एंड इसको सिंपली जो आप एफ ट्वेल्व पेयर की तरह लगाते हैं वैसे भी लगा सकते हैं। कैसे लगाएंगे, इसको मैं ब्रेक करूंगा, नीचे करूंगा एंड वो वाला केस हमारा सिंपली क्रिएट हो गया, मैं इसको पेयर करके यहाँ पर लगा दूंगा। सो ये जो two by two by one वाला ब्लॉक वाला जो कॉन्सेप्ट होता है ना, ये बिल्कुल इंट्यूटिवली आप सॉल्व कर सकते हैं। आप जितना ज़्यादा क्यूब के साथ खेलेंगे उतना ज़्यादा आपको इंप्रूवमेंट मिलेगी और उतनी ज़्यादा अगर आपको सी फॉप आपके वो बहुत अच्छे से आती है तो ये स्टेप में आपको कुछ भी नया नहीं लगा होगा, आपको एकदम बच्चों का खेल लगा होगा। और बल्कि इसमें तो एडवांटेज भी है कि आपको दो एजेस को क्रॉस में बनाना भी नहीं है, ब्लू और ग्रीन वाली को। सो ये भी एक एडवांटेज आपको मिल जाती है इस वाले स्टेप में, ठीक है। सो फर्स्ट और सेकंड स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया, जिसमें हमें two by two by one block बनाना था लेफ्ट साइड और एक two by two by one block बनाना था राइट साइड। अब बात आती है सेकंड थर्ड स्टेप की, जो कि था हमारा सी एम एल एल। अब सी एम एल एल में मैंने क्या बताया था, दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, एक तो ओ एल एल में ओरिएंटिंग करना यानी कॉर्नर्स को ओरिएंट करना, एंड दूसरा होता है कॉर्नर्स को परम्यूट करना। बहुत ईजी है। आप देखो यार, अगर आपको ओ एल एल आती है तो आपको ये बहुत ईजी लगेगा। लाइक आप इसे टू लुक ओ एल एल से भी सॉल्व कर सकते हैं, और टू लुक ओ एल एल से तो मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि इसमें आपको क्रॉस या बनाने की भी दिक्कत नहीं है, यानी आपको येलो प्लस बनाने की भी दिक्कत नहीं है, आपको सिर्फ कॉर्नर्स को ओरिएंट करना है। बस इसमें आपको क्या हो सकता है कि कॉर्नर्स को मेमोराइज करना थोड़ा हार्ड पड़ सकता है कि ये कौन सा केस है ओ एल एल का। सो मैं आपको एक एक करके सारे केसेस दिखाऊंगा कि कैसे आ, आप एक दूसरे केस को क्या कर सकते हैं, एक दूसरे से कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं आपको एक बार क्रिएट करके सारे केसेस दिखाऊंगा। इसमें टोटल सात केसेस होते हैं, सारे के सारे मैं आपको बताऊंगा और देखेंगे कि हम कैसे इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। अब ये देखो, हमारा फर्स्ट केस क्या है कि आपको यहां पर कॉर्नर मिल रहा है एक, सेम इसकी तरह ही आइडेंटिकल है। अब आइडेंटिकल मैं इसे क्यों बोल रहा हूं, आप तो सोच रहे होंगे यहां पर प्लस बन रहा है। मैंने क्या बोला था, सिर्फ कॉर्नर्स पर ध्यान देना है, उसी को परम्यूट करना है एंड उसी को ओरिएंट करना है, ठीक है। अब देखो, आप इस दोनों को केसेस को बिल्कुल कंपेयर कर सकते हैं कि ये वाला कॉर्नर यहां पर है, ये वाला जो कॉर्नर है वो यहां पर है, ये वाला कॉर्नर यहां पर है एंड ये वाला जो कॉर्नर है वो यहां पर है। तो इसमें हम कौन से एल्गोरिदम लगाते थे, हम क्या लगाते थे, सून एल्गोरिदम लगाते थे, जो कि क्या थी, R U R prime U R U two and R prime. अब यही एल्गोरिदम जब हम इसमें लगाएंगे तो आपके चारों कॉर्नर्स में येलो आ जाएगा। तो केसेस को मेमोराइज करना आपको सबसे ज्यादा आना चाहिए कि ये कौन सा केस है, और नॉर्मल आप जब सीफॉप में ओ एल एल को सॉल्व करते हैं उससे आप कंपेयर करके भी देख सकते हैं स्टार्टिंग में, बट जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको कोई भी कंपैरिजन की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ये वाला केस है, अब इसको मैं वही उसी से करूंगा, R U R prime U R U two and R prime. तो आप देखेंगे कि आपके चारों जो कॉर्नर्स हैं वो बिल्कुल सही पोजीशन पर आ गए, ठीक है। अब मैं दूसरा केस क्रिएट करता हूं, तीन चार केसेस को क्रिएट करूंगा, फिर आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि कैसे हम सी एम एल एल में कॉर्नर्स को ओरिएंट करते हैं।
सो, देखो हमारा दूसरा केस कुछ ऐसा है जिसमें आपको यहाँ पर दो येलो की हेडलाइट्स मिल रही हैं एंड पीछे बैक में आपको दो येलो की हेडलाइट्स मिल रही हैं। एंड सेम इस वाले केस में यहीं पर आपको यहाँ पर भी ऐसा ही दिख रहा है। अब देखो सीफॉप में तो हम क्या करते थे, प्लस तो बना होता था, हमें सिर्फ कॉर्नर्स पर ध्यान देना होता था। इसमें आपको क्या देखना है, एज पर तो ध्यान देना ही नहीं है, आपको सिर्फ कॉर्नर्स पे ध्यान देना है। आप देखेंगे आप कि यहाँ पर भी हेडलाइट है, यहाँ पर भी हेडलाइट है एंड पीछे भी हेडलाइट है एंड पीछे भी हेडलाइट है। तो आपको ये दोनों केसेस जो हैं वो एकदम आइडेंटिकल देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब देखो इसको हम कैसे सॉल्व करते थे। अब देखो अगर आपको बिगिनर यानी टू लुक OLL आती है तो आप इसको सिंपल सॉल्व करते होंगे, बट अगर आपको बिल्कुल बिगिनर OLL आती है तो भी मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे आपको एक बार सून एल्गोरिथम लगानी है जो मैंने पहले लगाई थी, R U R prime U prime, sorry U R U two R prime. अब देखो इसके बाद दूसरा केस क्रिएट हो जाएगा एंड ऐसे सीरीज ऑफ केसेस होंगे। बट अगर आपको टू लुक OLL आती है तो आपको इस केस को आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी है। आपको क्या करते थे आप, F एंड तीन बार सेक्सी मूव लगाते थे, R U R prime U prime, R U R prime U prime, R U R prime U prime, और इस तरीके से आप देखते थे कि आपके चारों जो कॉर्नर्स हैं वो एकदम ओरिएंट हो जाएंगे। सो, इस तरीके से टोटल सात केसेस होते हैं। जैसे कि ये वाला भी हमारा केस है किसमें, OLL में। अब ये वाला केस इसमें भी क्रिएट हो सकता है। कैसे क्रिएट हो सकता है, जैसे मैं आपको एक बार क्रिएट करके दिखाता हूं और फिर बताता हूं मैं आपको। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला केस है जिसमें आपको एक कॉर्नर यहाँ पर मिलता है एंड एक कॉर्नर यहाँ पर मिलता है, जिसमें येलो कलर यहाँ पर मिलता है। अब यही केस मैंने इसमें क्रिएट करके दिखाया है, दोनों आइडेंटिकल है, एज पर ध्यान नहीं देना है। सो देखेंगे आप कि आपके ये वाले दोनों कॉर्नर सही पोजीशन पर हैं, इसमें भी सही पोजीशन पर है एंड एक कॉर्नर आपके फ्रंट में ऐसे है एंड एक कॉर्नर आपका यहाँ पर है। इसमें कैसे हम सॉल्व करते थे, हम क्या करते थे, F R prime F prime और दोनों आर को एक साथ यानी स्मॉल are करते थे एंड फिर सिंपली हम इसे सॉल्व करते थे। ये हमारा टू लुक OLL में हमने सीखा हुआ है। अब यही हमें यहाँ पर अप्लाई करना है, सेम तरीका है बिल्कुल, हम इसमें अप्लाई करेंगे और हमारे चारों कॉर्नर सॉल्व हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको CMLL में क्या करना है, आपको OLL अगर आती है, इसलिए मैंने आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही बोला था कि यार पहले आप सीफॉप मेथड को अच्छे से सीख कर आओ, और मैं बेसिक आपको थोड़े बता दूंगा, जैसे मैं आपको बताया भी F2L में थोड़े बेसिक बताए। सो बेसिक्स मैं बता सकता हूँ, बट एक साथ पूरा सीफॉप मेथड और रो मेथड को एक साथ इंट्रोड्यूस करूंगा, बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो वो थोड़ा सा कम हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। ये तो था हमारा CMLL का पहला पार्ट जिसमें हम कॉर्नर्स को ओरिएंट करते हैं। दूसरा पार्ट क्या होता है, हमें कॉर्नर्स को परम्यूट करना होता है। कॉर्नर्स को परम्यूट करने का कोई मतलब नहीं है, जैसे मैं आपको बताता हूं कि क्या होता है कॉर्नर्स को परम्यूट करना। जैसे मैं आपको एक बार OLL करके दिखाऊंगा एंड कॉर्नर्स को परम्यूट करने का मतलब बताऊंगा। आप देखो ये वाला हमारे कॉर्नर्स जो हैं वो चारों के चारों ओरिएंट हैं, बट सही पोजीशन पर नहीं है। सही पोजीशन का मतलब क्या है कि आपको चारों तरफ हेडलाइट देखने को मिले। हेडलाइट मतलब यहां पर आपको ग्रीन मिले, यहां पर भी ग्रीन मिले, यहां पर ब्लू मिले, यहां पर भी ब्लू मिले, ऑरेंज ऑरेंज रेड रेड, यानी हर जगह आपको हेडलाइट मिले। इसका मतलब आपके सारे कॉर्नर सही पोजीशन पर हो। इसी को हम कॉर्नर्स को ओरिएंट करना बोलते हैं, परम्यूट करना बोलते हैं। अब देखो इसमें मैं आपको कॉर्नर्स को परम्यूट करके दिखाता हूं एक बार।
आप देखो, आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर हर जगह हेडलाइट मिल रही है। इसका मतलब ये है कि आपके जो कॉर्नर्स हैं वो सारे सही पोजीशन पर आ गए, same as that of PLL, ठीक है। OLL और PLL जैसे ही कॉन्सेप्ट लगते हैं CMLL में। अब इसमें मैं आपको करके दिखाता हूं कि कैसे हम इसमें वही कॉन्सेप्ट लगाते हैं कि कैसे सॉल्व किया जाता है। अब देखो इसमें आपको क्या करना है। अब देखो बेसिक Method हमारे क्या होता था कि हम क्या ढूंढते थे, हेडलाइट ढूंढते थे जब हमें कोई भी कॉर्नर्स को करेक्ट करना होता था, किसमें, नॉर्मल क्यूब में, जब हम सीफॉप से सॉल्व करते थे। कैसे, जैसे मैं आपको दिखाता हूं एक बार। जैसे ये देखो, ये वाली कंडीशन है, इसमें हम क्या करते थे, हेडलाइट को ढूंढते थे जब चारों कॉर्नर्स को सही लगाना होता था, उस हेडलाइट को बैक में रखते थे एंड एल्गोरिदम लगाते थे कौन सी, R F R prime B two R F prime R prime B two, ऐसे ये वाली एल्गोरिदम लगाते थे। अब इसमें भी हमें यही करना है। अब कभी दो सिचुएशन इसमें होती थी, एक तो होती थी जिसमें हेडलाइट नहीं दिखती थी, दूसरी होती थी जिसमें हेडलाइट दिखती थी। अब देखो अगर आपको सीफॉप Method आता है तो इस वाली एल्गोरिदम को मैं यूज करने को आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, जो बी वाली एल्गोरिदम है जिसमें हम बैक को यूज करते हैं। अगर आपको टीपम आती है जो कि बहुत ईजी एल्गोरिदम है और बहुत अच्छी एल्गोरिदम है, फास्ट एल्गोरिदम है, सो वो आप यूज कर सकते हैं। अब देखो आपको यहाँ पर कोई हेडलाइट दिख रही है, red orange blue green orange red and green blue. अब इसका एक डायरेक्ट Method भी है, अगर आपको एडवांस PLL नहीं आती है, टू लुक PLL भी आती है, तो आप इसे नॉर्मली सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, जैसे मैं ये वाली एल्गोरिदम लगाऊंगा जो कि जब अपोजिट हमारे कॉर्नर्स होते हैं उसमें हम जो एल्गोरिदम लगाते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके सारे कॉर्नर्स जो हैं वो परम्यूट हो जाएंगे। बट अगर आपको ये वाली एल्गोरिदम नहीं भी आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको टीपम सीखनी है। टीपम क्या है वो आपको स्क्रीन पर आपको दिख जाएगी, मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ एक बार कि यहाँ पर कोई हेडलाइट नहीं है, क्यूब को आपको कैसे भी होल्ड करना है। अब देखो आपको होल्डिंग पोजीशन क्या रखनी है, ब्लू को आगे रखना है, व्हाइट को नीचे, ताकि आपका क्यूब अभी आप सीख रहे हैं तो आपकी क्यूब की ओरिएंटेशन चेंज ना हो, ठीक है। कैसे करनी है, टीपम क्या है, सो आप देखेंगे कि आपको एक हेडलाइट मिल जाएगी टीपम को अप्लाई करने के बाद, जो कि यहां पर है। अब उस हेडलाइट को हम कहां पे रखेंगे, लेफ्ट में, एंड वापस टीपम को अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सारे जो कॉर्नर्स हैं वो क्या हो जाएंगे, परम्यूट हो जाएंगे। सो हमारा CMLL भी यहां पर खत्म हो जाता है। अब जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसको हम क्या बोलते हैं, LSE स्टेप बोलते हैं, लास्ट सिक्स एजेस वाला स्टेप, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है क्योंकि वही आपको Roux Method में हार्ड लग सकता है, बाकी Roux Method बहुत ज्यादा ईजी Method है। यही एक स्टेप है जो कि आपको Roux Method में थोड़ा सा हार्ड लगेगा। लास्ट सिक्स एजेस का मतलब क्या है, अब देखो आप देखेंगे कि आपका ये वाला CMLL सॉल्व करने के बाद आपका पूरा क्यूब सॉल्व हो गया है, सिर्फ छह एजेस हैं जो आपकी सॉल्व नहीं हुई है। कौन सी छह एजेस, एक तो ये वाली, ऊपर की चार और नीचे की दो, बस, बाकी आपका पूरा क्यूब सॉल्व है कॉर्नर्स को लेकर और एजेस को लेकर, ठीक है। अब इन छह एजेस को, लास्ट की छह एजेस को हमें सॉल्व करना है।
अब इनमें आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा ये वाला स्टेप, क्योंकि यही थोड़ा सा हार्ड पड़ सकता है। अब देखो पहला स्टेप, इसमें भी तीन चार स्टेप होते हैं, क्या करना होता है वो मैं बताता हूँ। अब देखो सबसे पहला स्टेप ये है कि आपको सारी एजेस को, जो छह की छह एजेस हैं, उनको गुड एज में कन्वर्ट करना होगा। अब ये गुड एज और बैड एज क्या होता है ये आपको पूरा डिटेल में नहीं समझना है, इस Method में जितना यूज में आता है वो मैं आपको बताता हूं। आपको क्या करना है, जैसे यहां पर चार एजेस ऊपर की हैं एंड यहां पर चार एजेस नीचे की हैं, सॉरी दो एजेस नीचे की हैं। आपको क्या देखना है, जो ऊपर की चार एजेस हैं उनमें अगर आपको व्हाइट और येलो कलर दिख रहा है ऊपर अपर वाले फेस पर, इसका मतलब वो गुड एज है। और अगर येलो और व्हाइट के अलावा कोई भी कलर दिख रहा है तो वो बैड एज है। ऐसे डाउन में, डाउन में अगर आपको इन दोनों एजेस में व्हाइट और येलो कलर दिख रहा है तो वो गुड एज है, अगर इन दोनों कलर्स के अलावा कोई कलर दिख रहा है तो वो बैड एज है। बात बताता हूं अब आपको एकदम प्रैक्टिकली। देखो इस वाले चारों एजेस में, ये चारों जो एजेस हैं इसमें ये वाले एज में आपको क्या व्हाइट और येलो में से कोई कलर दिख रहा है? नहीं दिख रहा। इसका मतलब ये कौन सी एज है? बैड एज। इसमें व्हाइट और येलो में से कोई कलर दिख रहा है? नहीं दिख रहा। कौन सी एज है? बैड एज। आप देखो इसमें टॉप पर क्या आ रहा है? येलो कलर आ रहा है, इसका मतलब ये गुड एज है। इसमें टॉप पर कौन सा कलर आ रहा है? व्हाइट कलर, इसका मतलब ये गुड एज है। अब इसमें कौन सा कलर आ रहा है? नीचे ब्लू कलर, व्हाइट भी नहीं है येलो भी नहीं है, इसका मतलब ये बैड एज है। यहां पर ग्रीन कलर आ रहा है, इसका मतलब ये भी बैड एज है। अब इसमें आपको क्या करना होता है, जो हमारा लास्ट स्टेप एलएसई होता है उसमें सबसे पहले आपको सारी बैड एजेस को गुड एजेस में कन्वर्ट करना होता है, यानी यहाँ पर आपको येलो व्हाइट में से कोई सा भी कलर लाना होगा सारी एजेस में, एंड नीचे भी आपको वही सेम प्रोसेस करना है। अब इसमें आपको क्या देखना है ये मैं आपको बताता हूं। आपको सबसे पहले दो एल्गोरिदम्स को याद करना होगा, ठीक है, वो क्योंकि दो एल्गोरिदम्स वो बहुत ज़्यादा यूज आने वाली है और बहुत ईजी है, तो उन दो एल्गोरिदम्स को सबसे पहले याद कर लीजिए। अभी मैं आपको एक बार सॉल्ड क्यूब पे बताऊंगा कि वो दोनों एल्गोरिदम्स करती क्या हैं और वो कैसे यूज में आने वाली हैं, ठीक है। तो देखते हैं। सो, हमारे पास एक सॉल्ड क्यूब है, अब मैं दोनों एल्गोरिदम्स को बताता हूँ। सबसे पहली एल्गोरिदम ये है कि आपको इन दोनों एजेस को स्विच करना है आपस में, यानी इस वाली एज को नीचे लेकर आना है, इस वाली एज को ऊपर लेकर आना है। ये एल्गोरिदम बाद में भी काम आती है, यानी लास्ट सिक्स एजेस में बाद में भी काम आएगी, अभी भी काम आ सकती है, क्योंकि उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले इन दोनों एजेस को स्वैप करने वाली एल्गोरिदम क्या है, बहुत ईजी है। क्या करना है आपको, M prime U two and M, ये एल्गोरिदम है, सिंपल एल्गोरिदम है। आप देखो इस वाले एल्गोरिदम से क्या हुआ, जो ये वाली एज थी वो तो यहां पर आ गई एंड ये वाली जो एज है वो कहां पर आ गई, यहां पर आ गई। सो, ये हुआ इससे, यानी दोनों एजेस आपस में क्या हो गई, स्वैप हो गई। अब इसी स्टेप को अगर मैं बात करूं पीछे से, यानी अगर इन दोनों एजेस को हमें आपस में स्वैप करना हो तो हम कैसे करेंगे, इस वाली एल्गोरिदम को उल्टा लगाना है। जैसे मैंने क्या किया था, एल्गोरिदम क्या थी, M prime U two M, इसका उल्टा क्या होगा, M U two and M prime. तो आप देखेंगे कि आपकी ये दोनों एजेस तो एक्सचेंज पहले से ही हो गई थी। अब मैंने उस एल्गोरिदम को पीछे से, पीछे वाली एजेस के लिए लगाया तो पीछे वाली एजेस भी क्या हो गई, स्वैप हो गई आपस में, ठीक है। सो पहली एल्गोरिदम तो ये वाली थी M prime U two M, जिसमें सामने वाली दोनों एजेस स्वैप होंगी, और अगर आपको बैक वाली दोनों एजेस को स्वैप करना है तो क्या एल्गोरिदम है, M U two M prime. पहली एल्गोरिदम तो ये हो गई। अब दूसरी एल्गोरिदम की बात करते हैं। दूसरी एल्गोरिदम क्या करती है, आपकी जो ये तो तीनों, अब देखो इस टाइम हमारा क्यूब सॉल्व है, इसका मतलब ये हमारी सारी गुड एजेस हैं। तो हमारी देखो यहाँ पर ये चारों की चारों गुड एजेस हैं और यहाँ पर ये दोनों की दोनों गुड एजेस हैं। अब जो मैं एल्गोरिदम बताने वाला हूँ वो क्या करेगी, वो इन तीनों एजेस को, जो यहाँ पर आपको एरो दिख रही है, लाइक इस वाली एज को छोड़ दें हम, एक दो तीन ये वाली एज और इस एज के नीचे वाली एज, इन तीनों गुड एजेस को बैड एज में कन्वर्ट कर देगी। और इसका उल्टा भी होता है, लाइक अगर मैं उस एल्गोरिदम को अप्लाई करूंगा तो ये एक दो तीन, तीन एजेस और एक ये चार एजेस टोटल की टोटल आपका क्या होगा, बैड एज अगर होंगी चारों की एजेस तो आपकी ये बैड एजेस गुड एजेस में कन्वर्ट हो जाएंगी। कैसे, अब आपको समझ में आएगा। वो एल्गोरिदम क्या है, वो तो बहुत ही ईजी एल्गोरिदम है। क्या एल्गोरिदम है, M prime U prime and M. तो आप देखेंगे क्या हुआ हमारा, हमारी यहाँ पर चारों गुड एजेस थी। अब की बार क्या हुआ, ये वाली बैड एज बन गई, ये भी बैड एज बन गई, ये भी बैड एज बन गई। इसमें क्या हुआ, ये वाली बैड एज बन गई, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था आपको, ये वाली जो एरो है, ये अब ये वाला पैटर्न आपको याद रखना है क्योंकि यही आपका आगे यूज होगा, क्योंकि हमें इसी केस को क्रिएट करना है लास्ट में और इन चारों एजेस को सॉल्व करना है। लाइक अगर आपके पास दो बैड एजेस आती हैं तो उन दो में से भी आपको चार बैड एजेस बनानी है, ये वाला केस क्रिएट करना है एंड उसके बाद इसी एल्गोरिदम से सॉल्व करना है। वो कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आपको समझ में आया कॉन्सेप्ट क्या हो रहा है। आपकी ये तीनों बैड एजेस जो हैं, ये वाली जो तीनों गुड एजेस थी वो बैड एज में कन्वर्ट हो गई एंड मैंने बताया था जैसा कि इसके नीचे वाली जो एज है वो भी आपकी किस में कन्वर्ट हो गई, बैड एज में कन्वर्ट हो गई। अब इस एल्गोरिदम को अब मैं दोबारा लगाऊंगा। क्या एल्गोरिदम थी, M prime U prime, sorry M prime U and M. तो आप देखेंगे कि आपकी सारी गुड एजेस में वापस कन्वर्ट हो गई, इसको मैंने उल्टा लगाया तो, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट वर्क करेगा। अब ये तो था हमारा सॉल्ड क्यूब पे। अब हम बात करेंगे कि हमारा जब Roux Method से हमारा क्यूब है उस पर हम ये कॉन्सेप्ट को कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है। सो मैंने एरो वाला केस बता दिया कि अगर आपको तीन बैड एजेस मिलती है एरो के अंदर तो आप उसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अब याद क्या रखना है ये बताता हूं मैं आपको कि आपको हमेशा जो बैड एजेस मिलेंगी वो इवन नंबर में मिलेंगी। इवन नंबर का मतलब क्या है कि आपको या तो जीरो बैड एजेस मिलेंगी जिसमें आपको कुछ करना ही नहीं है एलएससी में, सारी गुड एजेस ही होंगी। दूसरा दो बैड एजेस मिलेंगी, तीसरा चार बैड एजेस मिलेंगी, जो कि केस अभी हमने सीखा कि चार बैड एजेस मिलती हैं तो क्या करना होता है।
ठीक है, दूसरा और चौथा कि छह की छह बैड एजेस मिलेंगी। तो उन सारे केसेस को एक एक करके बताऊंगा मैं आपको। तो सबसे पहले मैं आपको दो बैड एजेस वाला कॉन्सेप्ट बता देता हूं कि अगर आपको दो बैड एजेस मिले तो आपको क्या करना है, क्योंकि फाइनल स्टेप में हमें उन चार वाले ही सिचुएशन पर ही आना है। वो एरो वाली जो सिचुएशन मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, अभी बताई थी, उसी सिचुएशन पे आपको दोबारा लेकर आऊंगा और वही आपको दोबारा क्रिएट करनी है। तो इसी वजह से आपको सारी एजेस वाला कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं दो एजेस वाला आपको बताता हूँ। अब देखो, हमारी ये वाली बैड एज है एंड ये वाली भी हमारी बैड एज है। अब इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, गुड एज के अंदर कन्वर्ट करना है। अब कैसे करेंगे इनको, मैंने जैसी एल्गोरिदम बताई थी, क्या करती थी वो एल्गोरिदम, जैसे मैं आपको इसमें फिर से बताता हूँ क्योंकि इसमें स्टेप में बहुत कंफ्यूजन होती है, तो डिटेल आपको बिल्कुल चाहिए ही चाहिए। जैसे ये वाली हमारी एल्गोरिदम थी, आ, क्या थी, M prime U prime M. So इसमें क्या हुआ था, ये तीनों बैड एजेस गुड एज में कन्वर्ट हुई थी एंड ये वाली बैड एज गुड एज में कन्वर्ट हुई थी। अब देखो हमें क्या करना है। अब देखो आपको क्या मिलेंगी, ये वाली गुड एज है, ये गुड एज है, ये गुड एज है और ये भी गुड एज है, ये वाली भी गुड एज है। अब देखो आपको बैड एज को बनाना है, लाइक आपको इन दोनों जो आपको बैड एजेस मिल रही है, एक तो ये वाली बैड एज है और एक ये वाली बैड एज है, क्योंकि इसमें आपको येलो कलर और व्हाइट कलर नहीं मिल रहा है एंड इसमें भी आपको वही सेम केस नहीं मिल रहा है। तो अब इन दोनों एजेस से आपको ये वाली सिचुएशन बनानी है। कैसे बनाओगे, सिंपल तरीका बताता हूँ कैसे करना है। आपको क्या करना है, इन आपको इनको ऐसे पैटर्न में रखना है कि आपकी लास्ट में चार जो हैं वो बैड एजेस बन जाए। कैसे, जैसे मैं आपको बताता हूँ। अब देखो यार, ये इंट्यूटिवली भी आप सीख सकते हैं, अपने दिमाग से भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने किसी वीडियो से ही नहीं सीखा था, बट मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि कैसे हम कर सकते हैं इसे। तो मैं क्या करूंगा, मैं इस वाले एज जो बैड एज है उसको अपने लेफ्ट साइड रखूंगा एंड दोनों गुड एजेस को यहाँ पर रखूंगा और एक गुड एज यहाँ पर हमारी ऑलरेडी है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, इस वाले, अब मैं जब वो ये वाली एल्गोरिदम लगाऊंगा तो ये बैड एज गुड एज में कन्वर्ट हो जाएगी और ये जो दोनों गुड एज हैं ये किस में कन्वर्ट हो जाएंगी, बैड एज में, एंड ये वाली जो गुड एज है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी, बैड एज में। तो क्या होगा, अब देखो मैं वो वाली एल्गोरिदम लगाता हूँ, M prime U prime M. तो अब आप क्या देखेंगे कि आपके ये तीनों बैड एजेस क्रिएट हो गई एंड नीचे में आपकी क्या हो गई, एक बैड एज क्रिएट हो गई। सो यही सिचुएशन हमें चाहिए थी। हमें क्या करना था, ऊपर में तीन एरो बनानी थी और नीचे हमें क्या करना था, एक बैड एज बनानी थी। आप देखो इस एल्गोरिदम को आप पीछे से भी लगा सकते हैं अगर अपना टाइम बचाना है तो। कैसे, जैसे अब मैं एरो को कैसे रखता था, पहले ऐसे रखता था और मेरी नीचे जो बैड एज होती थी वो इसके जस्ट नीचे होती थी। अब की बार हमारी बैड एज पीछे की तरफ है, तो हम क्या करेंगे, इस एरो के जो पॉइंट वाला एरिया है, पॉइंट वाला मुंह है जो इसका हम बोल सकते हैं कि इसका जो माउथ है उसको हम पीछे की तरफ रखेंगे। एंड जो हमारी एल्गोरिदम क्या थी, M prime U prime M. अब इसका ही दूसरा वर्जन लगाएंगे। क्या दूसरा वर्जन होगा, सिंपल होगा, क्या होगा, M U and M prime. So अब आप क्या देखेंगे कि आपकी जो बैड एजेस और गुड एजेस थी वो क्या हुई, आपकी यहाँ पर एक बैड एज है, यहाँ पर एक बैड एज है, दो बैड एजेस और यहाँ पर दो गुड एजेस। तो इससे तो हमारा बिगड़ गया। क्यों बिगड़ गया? क्योंकि हमने गलत एल्गोरिदम लगाई। अब देखो मैं दोबारा बताता हूँ, इससे भी एक नया केस क्रिएट हो गया जो कि आप सीख सकते हैं। कैसे सीख सकते हैं आप देखो, अगर ये वाली दो एजेस आपको इवन नंबर में आपके दोनों बैड एजेस आपके आमने सामने दिख रही हैं, तो आपको क्या करना है, जैसे मैं अगर ऐसे करूं इसको सॉल्व, सो क्या होगा, अब मैं एल्गोरिदम अगर लगाऊंगा तो ये वाली बैड एज बनेगी एंड ये वाली बैड एज बनेगी, फिर से वही दो एजेस वाली सिचुएशन हो जाएगी क्योंकि ये दोनों तो गुड एज में कन्वर्ट होने वाली है। क्या करेंगे, एक बार और टर्न करेंगे, फिर क्या करेंगे, आप देखो इन दोनों को अगर मैं ये वाली एल्गोरिदम लगाऊंगा तो ये गुड एज बन जाएगी, बट ये दोनों बैड एजेस बन जाएंगी, तो टोटल हमारी तीन बैड एजेस बनेंगी और ये वाली भी बैड एज में कन्वर्ट हो जाएगी, तो हमारा वापस एरो वाला केस आ जाएगा जो हम चाहते हैं। तो मैं करके दिखाता हूँ, M prime U prime M. तो अब आप क्या हुआ आपका कि आपकी ये तीनों बैड एजेस बन गई एंड यहाँ पर ये वाली बैड एज बन गई। सिंपल आपको क्या करना है, ये वाला केस आपको मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है बहुत बार, क्या है, तीनों बैड एजेस को आपको ऐसे रखना है कि आपका जो पॉइंट है वो इस तरफ हो और जो बैड एज वाली एज है उसको नीचे रखना है। Algorithm M prime U prime and M. तो आप देखेंगे कि आपकी सारी एजेस गुड एज में कन्वर्ट हो गई। तो ये तो था दो एजेस वाला कॉन्सेप्ट कि अगर आपको दो एजेस मिलती हैं तो आपको क्या करना होगा। चार एजेस में अगर आपको मिलती है तो आपको भी ऐसे ही इंट्यूटिवली सॉल्व करना है, लाइक आपको फिर से चला चला के देखना है कि आपका किस तरीके से ये वाला केस क्रिएट हो। छह एजेस, अगर छह की छह एजेस आपको बैड एज मिलती है, उस वाला मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कैसे करना है, बाकी फिर आप इस स्टेप को आराम से कर पाएंगे। सो, देखो ये वाला केस कौन सा है कि हमारी छह की छह बैड एजेस हैं और देखिए जैसे आप देख सकते हैं ये चारों की चारों बैड एजेस हैं, ये दोनों की दोनों बैड एजेस हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, रैंडमली क्यूब को आप इसमें होल्ड करना है, लाइक आपको कोई भी कॉन्सेप्ट लगाने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपली क्या करना है, वही एल्गोरिदम को लगाना है, कौन सी, M prime U prime M. तो आप देखेंगे कि आपकी तीन तो एक तो बैड एज यहाँ पर बन जाएगी और एक बैड एज यहाँ पर बन जाएगी, यानी यहाँ पर। अब आपको सेम वही सिचुएशन आई, आपको क्या करना है, दो बैड एजेस वाली सिचुएशन में हम क्या करते थे वो क्रिएट करना है। कैसे क्रिएट करेंगे, जैसे अगर मैं इसको ऐसे होल्ड करूं तो हमारी ये वाली गुड एज बन, ये वाली बैड एज बनेगी, ये वाली बैड एज बनेगी, ये गुड एज बन जाएगी। तो इस तरीके से क्या होगा, ये वाली हमारी एरो सिचुएशन नहीं बनेगी। तो हम क्या करेंगे, एक बार और रोटेट करेंगे, एक बार और रोटेट करने से ये वाली गुड एज बनेगी, फिर से एरो वाली सिचुएशन नहीं बनी। कैसे करेंगे, फिर एक बार रोटेट करेंगे। अब मैं एक बार इसमें लगा के दिखाता हूँ, ये वाली गुड है, ये वाली गुड है, ये वाली गुड है, तो मैं एक बार लगा के दिखाता हूँ क्या होगा। अब देखो हमारी ये तीनों की तीनों बैड एजेस बन गई, एरो बन गई, एंड यहाँ पर हमारी ये वाली बैड एज बन गई, कौन सी, ये वाली। अब आपको क्या करना है यार, अगर आपको हार्ड होता है पीछे से एल्गोरिदम लगाना, तो आप क्या करें, इसको D2 करके आगे ले आए बैड एज को, और यहाँ पर तीनों बैड एज, और वही वाला कॉन्सेप्ट करें, कौन सा, M U prime M prime वाला, और जो D2 किया था उसको वापस D2 करेंगे, तो अब आप देखेंगे कि आपकी सारी बैड एजेस गुड एजेस में कन्वर्ट हो जाएंगी। सो, यही था हमारा क्या था, बैड एजेस और गुड एजेस वाला कॉन्सेप्ट। अब सेकंड स्टेप जो बात की थी मैंने कि इसमें तीन स्टेप होते हैं, कौन से में, लास्ट सिक्स एजेस में। अब लास्ट सिक्स एजेस में सेकंड स्टेप क्या है आपकी, पहले पहला स्टेप क्या था, सारी गुड बैड एजेस को गुड एजेस में कन्वर्ट करना, जो कि हमने कर लिया है। सेकंड स्टेप क्या है, सेकंड स्टेप है आपका कि आपको पहले ये दोनों एजेस बनानी है, कौन सी, ये वाली, एक तो हमारी, हम इसको बोलते हैं यू एल और यू आर, यानी अपर लेफ्ट वाली एज बनानी है, अपर राइट वाली एज को सही पोजीशन पर लगाना है। कोइंसिडेंटली हमारी अभी ये दोनों की दोनों सही पोजीशन पर है। मैं स्क्रैम्बल करके आपको बताऊंगा कि कैसे हम कर सकते हैं इसे, और इसमें आपको कोई नई एल्गोरिदम याद करने की जरूरत नहीं है। तो ये स्टेप सबसे ईजी होता है कि इन दोनों एजेस को सही पोजीशन पर लगाना, ठीक है। सो मैं एक बार स्क्रैम्बल करता हूं और बताता हूं कि इन दोनों एजेस को आपको सही पोजीशन पर कैसे लगाना है। सो गाइज अब आप देख सकते हैं कि आपकी ये दोनों एजेस जो हमें ऑरेंज और येलो वाली एज और रेड और येलो वाली एज, इन दोनों को सही पोजीशन पर लगाना है। तो इसमें आपको याद क्या रखना है कि ये दोनों एजेस को सही पोजीशन पर लगाने से पहले आपको इन दोनों एजेस को, एक तो रेड और येलो वाली एज और ऑरेंज और येलो वाली एज, इन दोनों को नीचे वाली लेयर में लेकर आना है, और नीचे वाली लेयर में भी इन दोनों एजेस में, यानी ये वाली दोनों तो हम छेड़ेंगे ही नहीं बिल्कुल भी, यानी ऑरेंज और येलो वाली और रेड और येलो वाली, इन दोनों एजेस को हमें नीचे लेकर आना है इस पोजीशन पर। अब इस पोजीशन पर लाने के लिए कौन सी एल्गोरिदम हमें सबसे ज्यादा हेल्प करेगी, कौन सी वाली एल्गोरिदम हेल्प करेगी हमें, एजेस को स्वैप करने वाली, जो मैंने आपको सबसे स्टार्टिंग में बताई थी, अभी बताई थी कि एजेस को स्वैप करने वाली एल्गोरिदम वर्क करेगी। अब देखो ऑरेंज और येलो वाली सिचुएशन हमारी पहले से ही यहाँ पर है, ऑरेंज और येलो वाली एज, क्या करना है हमें, रेड और येलो वाली एज को यहाँ पर लेकर आना है। कैसे लेकर आएंगे, इस वाली एज को पीछे ले जाएंगे। अब पीछे से भी मैंने आपको एजेस को स्वैप करना बताया था, कैसे बताया था, सिंपली हम क्या करते थे, M prime U two and M. तो आप देखेंगे कि आपकी रेड वाली एज और ऑरेंज वाली एज दोनों की दोनों एजेस जो है वो नीचे आ गई, ठीक है। यही करना है, बेसिक कंसेप्ट अभी बताया, एक बार थोड़ा डिटेल में भी बताऊंगा क्योंकि इसमें भी कंफ्यूजन हो जाती है। सो इन दोनों एजेस को आपको नीचे लेकर आना है। अब सबसे ईजी स्टेप हो जाता है इस वाले केस का, कैसे, दोनों एजेस एक बार नीचे आ गई, आपको क्या करना है, जो आपके फ्रंट में आपको एज दिख रही है ऑरेंज है, उसके अपोजिट कलर क्या होता है, रेड, तो रेड वाले कॉर्नर्स को अपने फ्रंट में लेकर आना है। जैसे ये वाला ऑरेंज है यहाँ पर और दोनों इसके अपोजिट कलर्स यानी रेड वाले कॉर्नर्स जो दोनों हेडलाइट है उनको आप अपने फ्रंट में ले आए। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको M2 करना है और आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर एक लेयर बनती हुई दिखेगी। मैंने आपको पहले ही बोला था कि Roux Method में आप इस वाली लेयर को कितनी बार भी यूज कर सकते हैं, सेंटर बिगड़ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सेंटर्स को हम बाद में एक साथ इकट्ठा यूज करेंगे और एक साथ सही करेंगे, ठीक है।
आप देखो हमारी यहाँ पर लेयर बन गई। अब आप इसको अलाइन करेंगे तो आपकी ऑरेंज वाली एज भी बन गई, रेड वाली एज भी बन गई। अब आपकी लास्ट की चार एजेस बची हैं, कौन कौन सी, एक तो ये, एक ये, एक ये और एक ये। सो इसको हम लास्ट की फोर एजेस भी बोलते हैं, एल फोर ई Method भी बोलते हैं इसको, कि लास्ट फोर एजेस बची हैं। लास्ट सिक्स एजेस में से हमने इन दो को सॉल्व कर लिया एंड ये वाली बची हैं। अब इन दो एजेस को सॉल्व करने में भी बहुत सारे तरीके होते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि ऑरेंज वाली एज यहाँ पर लगी होती है, रेड वाली एज यहाँ पर लगी होती है। उसको एक बार क्रिएट करके दिखाता हूँ और फिर बताता हूँ कि कैसे उसे सॉल्व करते हैं। सो गाइज मैंने वो सिचुएशन क्रिएट कर ली है जिसमें जैसे हम देखते हैं कि हमारी जो दो दो वाली दो एजेस हैं वो दोनों आपस में अपोजिट में हमारी लगी हुई हैं। जैसे यहाँ पर रेड होनी चाहिए तो यहाँ पर यहाँ पर ऑरेंज होनी चाहिए तो यहाँ रेड लगी हुई है, एंड यहाँ पर रेड होनी चाहिए तो ऑरेंज लगी हुई है। अब इसको करने का बहुत ईजी तरीका है क्योंकि इसमें हमें एल्गोरिदम लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। हमें क्या करना है, इन दोनों एजेस को आप सामने लेकर क्या कर देना है, एम टू कर देना है। अब ये एम टू करने के बाद हमारी ये दोनों एजेस नीचे आ गई। अब उसी सिचुएशन से वैसे ही करना है जैसे मैंने आपको बताया था कि इन दोनों सिचुएशन में फिर क्या करते हैं हम, इसके अपोजिट कलर सामने लेकर आते हैं एंड एम टू करते हैं और इस तरीके से हमारा ये वाला भी सॉल्व हो जाता है। सो, हमने ये वाली दो एजेस जो यू एल और यू आर एज वाला सिचुएशन थी वो सॉल्व कर दी। अब हम फाइनली Roux Method के लास्ट स्टेप पे पहुंच चुके हैं जिसको हम एल फोर ई बोलते हैं, लास्ट फोर एजेस। अब इन लास्ट फोर एजेस को करने के लिए हमारे पास टोटल होती हैं छह सिचुएशंस। जैसे मैं आपको एक बार दिखा देता हूं कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखी हुई हैं छह की छह सिचुएशंस। सो ये हमारे पास टोटल छह सिचुएशंस होती हैं एल फोर ई में, और इन छह सिचुएशंस में हमें एल्गोरिदम्स लगानी होती है, बट एल्गोरिदम्स बहुत ज़्यादा ईजी होती हैं। अब एक चीज़ मैं एल्गोरिदम्स में ये बता देता हूँ कि जो कि आपको याद करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है, कि इस एल्गोरिदम्स में आपको मेनली सिर्फ एम मूव यूज होंगे, यानी एम और एम प्राइम और अपर लेयर, बस ये दो लेयर्स ही यूज होंगी। एंड अपर लेयर में भी अगर आपको याद करने में दिक्कत होती है कि कौन सी होगी, तो उसमें एक सबसे बड़ी बात यह है कि Roux Method में ए एल फोर ई में हमें यू टू ही लगता है, यानी अपर लेयर जब भी यूज होगी तो वो यू टू में ही यूज होगी, ना यू प्राइम यूज होगा कभी, ना यू यूज होगा, ठीक है। तो सिंगल मूव यू में कभी यूज नहीं होगा, सिर्फ यू टू ही होगा। तो एक एक करके अब मैं केसेस लेता हूं कि एल फोर ई में यानी लास्ट फोर एजेस में हम कैसे करते हैं और कौन कौन सी सिचुएशंस आती हैं। तो सबसे पहला केस हमारे पास ये वाला मिल जाता है, जिसमें क्या हो रहा है कि आपकी ये दोनों एजेस जो हैं ये आपस में क्या है, जैसे आपको यहाँ पर पहले सामने एक एच मिल रहा है और पीछे एक एच मिल रहा है, और बाकी आपका ये रेड पूरा सॉल्ड है, ऑरेंज पूरा सॉल्ड है, ओ एल एल पूरी बनी हुई है। याद क्या रखना है, आगे सामने एच और पीछे एच, बस। इसको करने की सिंपल एल्गोरिदम है, बहुत सिंपल एल्गोरिदम है। क्या एल्गोरिदम है, M two U two M two U two. तो इस तरीके से ये वाला केस हमारा सॉल्व हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट केस बिल्कुल उसके जैसा ही है, सिमिलर, बट स्टार्टिंग में मतलब इस वाले पहले वाले केस में क्या था कि सामने एच था पीछे एच था। अब की बार क्या है, टॉप पर एच है और नीचे एच है। इसको करने की एल्गोरिदम क्या है, इसको करने की एल्गोरिदम भी बहुत सिंपल है। क्या एल्गोरिदम है, M देन हम करेंगे U two, then M two, U two and M prime, ठीक है। यानी स्टार्टिंग में वो एम प्राइम था जो मैंने एम बोल दिया था गलती से। So M prime, U two, M two, U two and M prime. So मैंने बोला इसके एल्गोरिदम्स बहुत ज़्यादा ईजी होती हैं, आप इनको नॉर्मली भी सॉल्व कर सकते हैं। तीसरा केस, अब आपको थोड़े केसेस को ध्यान रखने में थोड़ी आ, वो करनी पड़ेगी, क्योंकि ये वाले केस तो एच वाले केसेस थे जिसमें आपको एच दिख रहा था। ये वाला जो थर्ड केस है ये भी आप इजीली याद कर लेंगे। क्या केस है ये, इसमें आपको क्या मिल रहा है, आपका ऑरेंज सॉल्ड है और आपका रेड सॉल्ड है, आपको यहाँ पर डॉट्स मिल रहे हैं, यानी यहाँ चारों तरफ आपको क्या मिल रहे हैं, डॉट मिल रहे हैं। जैसे यहाँ पर भी एक डॉट है, यहाँ भी डॉट है, यहाँ भी डॉट है, यहाँ भी डॉट है। इसको सॉल्व करने की एल्गोरिदम क्या है, बहुत ईजी है। अब देखो, जब मैं इस वाली लेयर को, मिडल वाली लेयर को यूज करता हूं, जैसे मैं अभी इनको साइड हटा देता हूं, जैसे मैं जब इस वाली लेयर को यूज करता हूं तो हम इन वाली लेयर को बोलते हैं ई। तो इसमें भी जो ई यूज होगा वो ई टू के कंपैरिजन में यूज होगा, यानी ई टू ही यूज होगा, ई भी नहीं होगा, ई प्राइम भी नहीं होगा। तो ये तो बहुत ही ईजी एल्गोरिदम है, इसको तो याद करना बहुत ही ईजी है। क्या करना है, E two M E two and M prime. तो इस तरीके से ये वाला केस भी हमारा सॉल्व हो जाएगा। अब देखो नेक्स्ट केस हमारा क्या है, नेक्स्ट केस तो अब थोड़ा केसेस आपको तीन जो केसेस है उनको याद करना पड़ेगा अच्छे से, क्योंकि इन तीनों केसेस में थोड़ी सी कंफ्यूजन आपको देखने को मिल जाएगी। तो केसेस क्या है वो देखना है। अब देखो इसमें हमारा ये वाला केस क्या है कि यहाँ पर आपको एक ब्लॉक मिलेगा, लाइक हम इसको बोल सकते हैं कि यहाँ पर एक ब्लॉक है जिसमें सेंटर के साथ एक दोनों एज जो है वो करेक्ट लगी हुई है। जैसे यहाँ पर आपको एक पूरा अच्छे से सेक्शन मिल रहा है, ठीक है। और क्या मिलेगा, और यहाँ पर आपको एक ब्लॉक मिलेगा जिसमें ग्रीन और मतलब जो सेंटर के साथ ही दूसरी एज मैच है, एंड यहाँ पर भी एक सेंटर के साथ दूसरी एज मैच है, ठीक है। यानी सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी आइडेंटिफिकेशन कि आपको यहाँ पर एक ब्लॉक मिलेगा और यहाँ पर एक सेंटर के साथ एक एज मैच होगी। तो इसमें क्या करना है, इस ब्लॉक जो मिल रहा है इसको बैक में रखना है ऐसे, एंड जो आपको सेंटर के साथ एज मिल रही है उसको ऐसे रखना है अपने फ्रंट में और नीचे, ठीक है। अब इसको करने की एल्गोरिदम क्या है, बहुत ईजी एल्गोरिदम है इसकी, क्या है, M prime U two M prime U two. तो इस तरीके से ये वाला केस भी हमारा सॉल्व हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट केस है वो और भी इजी है, आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इन तीनों केसेस में कंफ्यूजन होती है, बट कुछ अगर आप पर्टिकुलर साइंस इनको देख लेंगे तो आपको ये बहुत ईजी लगेंगे। अब देखो नेक्स्ट केस में क्या है, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, लाइक यहाँ पर आपको सब कुछ सॉल्व मिल रहा है, यहाँ पर भी सब कुछ सॉल्व है। याद क्या रखना है कि यहाँ पर आपको एक सिंगल एज जो है वो अलग मिल रही है, लाइक ये बिल्कुल ही अलग आपको दिख रही होगी एज। और क्या मिलेगा यहाँ पर, वही वो जो मैंने लास्ट सिचुएशन में बताया था कि यहाँ पर सेंटर के साथ मैच होगा और एक ब्लॉक ऐसे मिलेगा छोटा वाला और एक ब्लॉक नीचे मिलेगा। बट ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पर आपको एक सिंगल एज मिल रही है। अब उस सिंगल एज को अपने फ्रंट में रखना है, होल्डिंग पोजीशन का ध्यान रखना है। और क्या एल्गोरिदम है, M prime U two M prime U two और M2। तो ये वाली एल्गोरिथम बिल्कुल सेम इसके जैसी है, बस M2 को एक्स्ट्रा लगाना है और हमारा ये वाला केस भी सॉल्व हो जाएगा। अब इसका जो लास्ट केस है वो भी बहुत ईजी केस है। उसमें क्या हमें देखने को मिलेगा कि आपको क्या मिल रहा है, अब की बार भी यहाँ पर एक सिंगल एज मिल रही है, बट उसमें सिचुएशन में क्या था, सिंगल एज आपकी यहाँ पर थी और यहाँ पर पेयर था, ठीक है। इसमें क्या है, आपका जो पेयर है, लाइक हम सेंटर के साथ जो एज मैच होती है वो ये वाली करेक्ट एज है एक, और ये वाली करेक्ट एज है, तो ये दोनों एजेस आपस में साथ साथ हैं बिल्कुल, लाइक ये वाली बिल्कुल साथ साथ है, ये वाली बिल्कुल साथ साथ है, और जो एज खराब है मतलब बिल्कुल अलग है उसको आपको बैक में रखना है। और क्या एल्गोरिदम है, बहुत ईजी एल्गोरिदम है ये वाली भी, U two M prime U two and M, और इस तरीके से ये वाला केस भी हमारा सॉल्व हो जाएगा। So that's it for this Roux method, और आई होप आपको रो मेथड बिल्कुल अच्छे से समझ में आया होगा कि कैसे रो मेथड से हम क्यूब को सॉल्व करते हैं। बहुत मेहनत की यार इस वीडियो को बनाने में, तो शेयर ज़रूर करना एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी ज़रूर कर देना ताकि मेरे वीडियोस तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। Okay friends, thank you for watching.